नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब अच्छे होंगे। और आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दे पे बात करेंगे जो कि काफी दिनों से आ, मैं सोच रहा था इस पे करने, क्योंकि लगातार फोन कॉल के माध्यम से स्टूडेंट है वो क्वेरी कर रहे हैं। आरपीएससी सेकंड ग्रेड जो कि संस्कृत शिक्षा डिपार्टमेंट में तो आ गई है, लेकिन पद कम है तो उसमें शायद उतना रिस्पॉन्स ना दे बच्चे, लेकिन एक बड़ी भर्ती के रूप में कह सकते हैं कि दस हजार के आसपास एक बड़ी वैकेंसी आरपीएससी के द्वारा जल्द जारी होगा नोटिफिकेशन। लेकिन क्या भर्ती आने से सिलेक्शन थोड़ी ना होता है? नहीं होता। फिर हम आरपीएससी सेकंड ग्रेड के अंदर हम मैथ विषय की बात करेंगे भैया, क्योंकि ये चैनल आप सभी जानते हैं कि मैथ और साइंस के लिए जाना जाता है, जिसमें शानदार तरीके से अपना रिजल्ट हर परीक्षा में दोस्तों दिया है। तो देख सकते हैं कि मैथमेटिक्स मैंने लिखा कि पेपर बहुत कठिन आता है, ये मैंने नहीं लिखा, ये बच्चों ने बोला कि सर पेपर बहुत कठिन आता है, क्या करें। चालीस प्रतिशत नंबर है, एक क्राइटेरिया होता है कि एक जीके का पेपर होता है, एक मैथ का होता है, इसी इसी प्रकार सभी विषयों के पेपर होते हैं। लेकिन मैथ वालों के लिए क्या हुआ कि चालीस परसेंट भी नंबर पार नहीं कर पाए और सिलेक्शन से वंचित हो गए। <coughs> एक बात बताइए, अगर पेपर आसान आता है तो वो सबके लिए आसान होगा, और अगर पेपर कठिन आता है तो सबके लिए कठिन होगा। अब आप ये एक्सक्यूज क्यों दे रहे हो कि सर पेपर कठिन था, पेपर बहुत खतरनाक आया था? तो पेपर तो भाई साहब खतरनाक ही आएगा धीरे धीरे, ये तो कुछ ही नहीं है, धीरे धीरे पेपर खतरनाक ही आएंगे। क्यों ना पेपर खतरनाक आ रहे, क्यों ना हम अपनी तैयारी को भी खतरनाक कर ले। भी बात सीधी सी है, हम चाहते हैं कि पेपर सरल आ जाए, बात समझ रहे हो ना। हमारा सिलेक्शन क्यों नहीं हो रहा है, हमारे चालीस परसेंट क्यों नहीं बने? हम चाहते हैं कि पेपर सरल आए, हम तैयारी बढ़िया नहीं कर पा रहे हैं, समझ रहे हो? इन दोनों में डिफरेंस है। क्यों ना पेपर सरल आ जाए, हम ये सोच रहे हैं, लेकिन हम इसको छोड़कर कि पेपर कैसा भी हो हमारी तैयारी बहुत बढ़िया होनी चाहिए, पेपर कुछ नहीं कर पाएगा हमारा, समझ रहे हो इस बात को? तो थोड़ा सा फोकस, थोड़ा सा मैं जिक्र करता हूं आपके सामने। ये पिछले साल की मेरिट है, अभी जो रिजल्ट आए पीछे आरपीएससी के द्वारा सात आठ महीने पहले, तो आप इसमें मतलब देखते ही बनता है कि देखो भैया, एक सामान्य कैटेगरी के अंदर फर्स्ट देखो दो लिस्ट आई थी, एक तो मेन आई, प्री आई थी लिस्ट जो कि पहले दो सौ नंबर बने थे, पांच सौ नंबर का पेपर होता है I think सारा, है ना, जिसमें आप लाइन लगा लो, लाइन लाइन से आ जाओ सारे के सारे, कोई बच्चा ही नहीं मिला पास होने वाला, यानी चालीस परसेंट नंबर नहीं बन पाए।
ये सबसे बड़ी बात है कि 40 एसटी, एसटी में सामान्य के 190, एससी में 182, और इधर आप देखेंगे आ जाओ ओबीसी, एमबीसी, सहरिया, और ये नॉन टीएसपी की बात कर रहा हूं कि 40% भी नंबर नहीं बना पाए। नील बट्टा नील दिखाई दे रहा है यहां पर, नील बट्टा नील खाली दिखाई दे रही है, क्या लिखे इस नंबर में। फिर मेन लिस्ट आई, मेन लिस्ट के अंदर भी देखो सामान्य कैटेगरी का जो बच्चा था ना, हाईएस्ट मेरिट 246 गई है, हाईएस्ट मेरिट है 214, 50% से भी कम मेरिट नीचे रही है। क्योंकि पेपर आपका एक तो होता है जीके का जो कि 200 नंबर का होता है, और एक होता है मैथ का जो आपका 300 नंबर का होता है, और कुल मिला के दोस्तों होता है 500 नंबर का पेपर, और 500 में से 246 का मतलब 50% भी मेरिट सामान्य कैटेगरी नहीं गई। फिर अगर हम धीरे धीरे कम देखें तो यहां पर ईडब्ल्यूएस की 200 ही गई है मेरिट, कोई ज्यादा नंबर रहा ही नहीं। ठीक है, अगर बात करें पांच के बीस 200 तो 40%, 40%, 41% ईडब्ल्यूएस की। एससी कैटेगरी की बात करें तो एक सौ बयासी, चालीस परसेंट से भी कम मेरिट रही है। बात को समझ, 40% से कम मेरिट। एसटी की ये रही, ओबीसी की 40% रही है, ओबीसी की मेरिट 40%, बाकी खाली है, जितने भी आए वो सारे सेलेक्ट हुए। यहां पर एमबीसी की 203 40% के आसपास है, बाकी आप देख सकते हैं, यानी मेरिट का कोई बड़ा आंकड़ा नहीं रहा। लेकिन <laughs> इस वाले लिस्ट में तो खाली है। क्या हुआ, चलिए बात करते हैं। देखो भैया, सेकंड ग्रेड, ध्यान से बात को सुनना, सेकंड ग्रेड का जो पेपर होता है किसका, गणित का, उसमें क्या सिस्टम है अगर आप देखें थोड़ा सा, ये क्यों हुआ ऐसा, बच्चों के 40% क्यों नहीं बने, इस मुद्दे पर बात करूंगा और चीजों को थोड़ा सा मैं ढंग से समझाऊंगा। देखो भाई, एक तो होता है जीके का पेपर जिसमें 100 नंबर का होता है, सॉरी सौ प्रश्न, सौ क्वेश्चन आते हैं और 200 नंबर का होता है, और इसके अंदर भी आपको क्या 40% लाना अनिवार्य है, 40% इसमें भी लाना अनिवार्य है। ये तो फर्स्ट पेपर हो गया आपका। और एक दूसरा पेपर होता है दोस्तों मैथ का, मैथ विषय का होता है। मैथ के अंदर 150 क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, 150 प्रश्न होते हैं और लगभग 300 नंबर का पेपर होता है, ठीक है। 40% इसके अंदर भी लाने, यानी इसके अंदर भी 40% लाने, इस पे 40% लाने, समझ रहे हो, इसके अंदर 150 प्रश्न 300 और लगभग 2.5 घंटे का यह समय मिलता है, 2.5 घंटे का समय दोस्तों मिलता है।
तो 40% भी नंबर नहीं बनी और मेन की लिस्ट भी 40% रही है, 50% तो से कम जनरल की रही है। तो इसका मतलब अगर हम इसमें 40-40% नंबर बनाकर अगर बन जाते तो शायद हम सिलेक्शन की दौड़ में सबसे आगे होते। बात तो सही है ना, मेरिट तो इतनी गई है, देखो 40 से नीचे गई है, एमबीसी की 40 है, ओबीसी की 40 है, सामान्य कैटेगरी पहुंची तो मतलब 50% नंबर बना लेते हैं। तो फिर इसका मतलब, कहने का मतलब है कि टोटल अगर 500 है और इसमें से अगर हम 250 नंबर लेके आते तो सामान्य कैटेगरी का व्यक्ति है वो सेलेक्ट हो सकता था, हो सकता था। ओबीसी वाला है वो 240 नंबर, सॉरी हाँ 200 नंबर लेके आता तो सेलेक्ट हो सकता है। बाकी एससी एसटी और एमबीसी ये सारे के सारे सिमट कर रह गए लेस देन, ठीक है, 500 से, सॉरी 200 से कम, 200 से कम नंबर पे सिमट कर रह गया मामला। तो आखिर क्या हुआ, नंबर क्यों नहीं बने, 40% क्यों नहीं बने? अब अब डर वही, भर्ती भी आएगी, पेपर भी आएगा और पेपर उससे भी खतरनाक आएगा, ये पक्की बात है। तो आखिर फिर बच्चों के नंबर बन रहे हैं। अच्छा, दूसरी सबसे बड़ी बात, चलिए मेरी बात को ध्यान सुनना, मैं जो चीज बताऊं, देखो मैं फैक्ट पे बात करता हूं, बिल्कुल भाई फैक्ट पे बात करता हूं। देखो बच्चे ने कोचिंग कर ली, सुनना मेरी बात को, बच्चे ने कोचिंग की, नोट्स भी मिल गए उसको, क्लास भी उसने लगा ली, ठीक है, टेस्ट सीरीज भी उसने लगा ली, टेस्ट सीरीज भी उसने लगा ली, और भाई साहब ने पेपर भी दे दिया और लास्ट में हो गया फेल। समझ रहे इस बात को? कोचिंग की, कोचिंग में नोट्स भी पढ़े, क्लास भी लगाई, टेस्ट सीरीज भी दिया, पेपर देख के आया, फेल हो गया। कहानी तो यही हुई ना, फेल हो गया। फिर भी क्या पढ़ा आपने? भी जो इंस्टीट्यूट आपको पढ़ा रहे हैं या जहां से आपने ऑफलाइन पढ़ा है, जहां से आपने ऑनलाइन पढ़ा है, या जिन किताबों से आपने पढ़ा है, और फिर आप फेल होके आ गए, तो फिर पढ़ा क्या? अच्छा, दूसरी सबसे बड़ी बात, फेल होके आ गए। अब एक बात बताओ, जो बच्चा इलेवेंथ में मैथ लेता है, ट्वेल्थ में मैथ लेती है, बीएससी करता है, तो ऑलमोस्ट दसवीं के बाद में ग्यारहवीं बारहवीं और कॉलेज और ग्रेजुएशन करता है पूरी ना, तो उसके पास मैथ होती है, और वो मैथ के अंदर ही फेल होके आ गया। ये बात समझ रहे हो क्या? वो बच्चा मैथ में ही फेल होके आ गया। समझ रहे हो मेरी बात को? मैं क्या करना चाहता हूँ भाई, अपना पक्ष मजबूत क्या था? अपना पक्ष मजबूत था मैथ विषय। भाई जीके तो सभी के लिए एक जैसा था, जीके तो सभी के लिए एक जैसा था। सिलेक्शन कौन दिलाता है? अपना सब्जेक्ट। और आप अपने सब्जेक्ट में 40% नंबर नहीं बना पा रहे हो, तो फिर काय का मैथ आपने पढ़ा है, काय की कोचिंग की, काय के नोट्स पढ़ रहे हो आप, है ना, क्या तैयारी कर रहे हो? भाई कोचिंग्स में पढ़ा रहे हैं। एक और सबसे बड़ी बात, आप पढ़ रहे हो, कोचिंग्स में पढ़ा रहे हैं, ऑफलाइन पढ़ा रहे हैं, ऑनलाइन पढ़ा रहे हैं, उनका पढ़ाया हुआ कोई कंटेंट पेपर में नहीं आ रहा, सर पेपर आईआईटी लेवल का आ गया।
आपका सिर आ गया आईआईटी लेवल का, आ गया रे आ गया लेवल आईटी आईआईटी का। दिक्कत कहाँ रही सबसे बड़ी पता है कि हम डर रहे हैं। डर क्यों रहे हैं? ये ऐसा क्यों हुआ? ये ऐसा इस वजह से हुआ कि पीछे एक पैटर्न था कि इतने नंबर का ट्वेल्थ बेस का आता था, इतने नंबर का आपको ये आता था, लेकिन इस बार जो पैटर्न बदला ना, ये पैटर्न आया आपकी बार, सुना मेरी बात को, ये पैटर्न आया कि पेपर फर्स्ट तो ये जीके का, तो इसका तो कोई मतलब नहीं है, सबके लिए एक जैसे। सबसे बड़ा फैक्ट कौन सा? ये वाला पेपर, सेकंड पेपर। इसमें क्या आया, the question will be carry maximum 300 number का। मैंने कहा 300 नंबर का पेपर है, ढाई घंटे का समय मिलेगा, 150 क्वेश्चन होंगे, और इसके अंदर जो सारा सिस्टम आएगा ना वो ये आएगा। देखो थोड़ा सा मैं इसको ऊपर कर देता हूँ, चीजों को समझे। देखो मैं बात बोलूंगा ना वो सच्चाई बोलूंगा, ठीक है। मिनिमम 40% लाने अनिवार्य है। क्या क्या आएगा देखो इसमें, इसमें आएगा knowledge of secondary and senior secondary. देखो सेकंड 10वीं क्लास का, और यानी ये कह रहा है कि टेंथ और प्लस में ट्वेल्थ, ये तो आएगा आएगा आपका। देखो यहां लिखा हुआ है। फिर दो बात इसने लिखी कि graduation standard about relevant subject matter, यानी आपने कॉलेज कर रखा है, आपने कॉलेज कर रखा है तो ग्रेजुएशन लेवल का आपका आएगा, आपका ये भी आएगा, यानी आप बीएससी करके आए हो, बीएससी करके आए तो उनके प्रश्न इसमें आएंगे। फिर क्या टीचिंग मेथड, टीचिंग मेथड का भी प्रश्न आएगा। लेकिन है क्या भाई साहब, है तो मैथ ही ना, अरे है तो मैथ ही। आप ग्यारहवीं पढ़े, आप बारहवीं मैथ पढ़ के उन्हीं चीजों को आपने कॉलेज में पढ़ा, फिर आपने उन्हीं चीजों को कोचिंग में करे, फिर आपने नोट्स बनाए, कोचिंग की टेस्ट लगाए, सारा कुछ किया, फिर भी आप अपने ही सब्जेक्ट में फेल हो रहे हो। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि आप अपने सब्जेक्ट के साथ सही से काम नहीं कर पा रहे हो, आप नहीं कर पा रहे हो, या सामने वाला जो आपको पढ़ा रहा है वो ढंग से आपको चीजें नहीं पढ़ा रहा है। तो पेपर में प्रश्न भी उसके पढ़ाए हुए नहीं आ रहे हैं और आप भी पास नहीं हो रहे हो, तो कहीं तो झोल है, कहीं तो झोल है दोस्तों। दिक्कत क्या है पता है? बच्चे डर रहे हैं भी आपका सब्जेक्ट मैथ है और आप अपने विषय से ही डर रहे हो, तो फिर मजे की बात तो देखो भी आपका ही सब्जेक्ट अपने विषय से डर रहे हो कि पेपर कठिन आता है, कैसे करें। समंदर बहुत बड़ा होता है, समुद्र के किनारे पर खड़ा होकर हम बोलेंगे कि नहीं समुद्र तो बहुत गहरा है, बहुत बड़ा है, तो समुद्र के पास खड़े होकर हमें तैरना है, नहीं तैरना। अगर तैरना है तो समुद्र में डुबकी लगानी पड़ेगी। कठिन पेपर आता है कि नहीं आता है कि मैथ है, कठिन है, है तो है, इलाज नहीं है, पढ़ना पड़ेगा, पढ़ोगे डुबकी लगाओगे तो ही करना पड़ेगा, लेकिन सही तरीके से। दिक्कत कहाँ है सबसे बड़ी बात कि इस बार कोई पैटर्न डिवाइड नहीं था। पैटर्न क्या डिवाइड नहीं था कि पहले तो फिक्स हुआ करता था कि 180 नंबर का एक मीटर आएगा, 80 नंबर का एक मीटर आएगा, 40 नंबर का एक मीटर आएगा, इस प्रकार से एक नंबर्स डिसाइड। अब यार पता नहीं कहां से कितने, ट्वेल्थ तक प्रश्न कितने आ सकते हैं कोई पता नहीं। ग्रेजुएशन के, यानी अब की बार क्या हुआ कि जो ग्रेजुएशन है लगभग लगभग उसके 80 से बयासी प्रश्न आए, उसके बयासी प्रश्न आए, कितने में से? डेढ़ सौ में से प्रश्न आए, तो लगभग 50 और 60 है ना, पचास, तो लगभग 60 के आसपास क्वेश्चन आए, वो बाकी बच गए। तो इसका मतलब ये हो गया कि 80 कॉलेज लेवल का ज्यादा आ गया अब की बार, तो आना ही था, ये तो आपको पता था कि आएगा। अब सबसे बड़ा सिलेक्शन किस प्रकार से लेते इस बात को समझेंगे। आपको सिलेक्शन लेना नहीं आया, आपको तैयारी करनी, आपको देखो टारगेट करना पड़ेगा। पेपर तो देखो कठिन आएगा, मैं स्पष्ट कहता हूं, पेपर तो अब की बार भी कठिन आएगा और उससे पिछले पिछली बार जो उससे भी खतरनाक आएगा। गलती कहां करो, एक चीज तो आप मिस, एक पहली गलती तो आप है ना 2018 से 2024 तक जो प्रश्न पत्र आए ना, बस उन्हीं को ध्यान में देखो थोड़ा सा। पीछे हम क्या करते, पीछे 2010 में पेपर क्या सेकंड ग्रेड का आया था, 11 11 में, 12 में कौन सा आया था, उनका कोई मतलब नहीं रहा, वो बहुत इजी आते थे उस समय, कोई मतलब नहीं। 2018 के बाद में प्रश्न पत्र किस प्रकार का आ रहा है और उसमें क्वेश्चन किस प्रकार का है, पहले उनको चेक करें कि किस प्रकार का प्रश्न पूछा जा रहा है। अच्छा, किस टॉपिक से पूछा जा रहा है और किस टॉपिक से किस लेवल का पूछा जा रहा है, किस लेवल का पूछा जा रहा है, ये चीजें आपको एनालिसिस करनी पड़ेगी। और ये कौन करेगा? ये वो टीचर करना, उस टीचर को करना है जो आपको पढ़ाएगा, और आपको भी करना चाहिए। दूसरी बड़ी बात कि हम क्या करते हैं, टेंथ को अच्छे से कर लेते हैं, ट्वेल्थ को अच्छे से कर लेते हैं और कॉलेज वाले को कह देते हैं कि बस हाँ कर लेंगे, ठीक है ठीक है कर लेंगे। हल्के में नहीं लेना आपको। तीनों पार्ट बहुत अच्छे से, ये वाला ये वाला पार्ट तो सारे करेंगे, ध्यान करना, ये सभी कर लेंगे क्योंकि थोड़ा आसान होता तो कर लेते। ये वाली चीज है ना, ये सभी बच्चे अच्छा नहीं कर पाते, अच्छा नहीं कर पाते तो फिर मात खाते। इसलिए इसको थोड़ा स्ट्रोंग करो, इसको स्ट्रोंग करो, इस पे काम करो। भी है तो आप ही का सब्जेक्ट, आप ही तो पढ़ के आए हो। अब अच्छा, अब ध्यान से देखो कि इसके अंदर कॉलेज के 80 से बयासी प्रश्न आए, लेकिन वो आए तो कहां से आए और किस लेवल के आए, इस चीज को चेक करना है। ध्यान से देखो एग्जामिनर कैसे प्रश्न बना रहा है। अच्छा, सबसे बड़ा फायदा, दूसरी चीज क्या होती है, तीसरी चीज क्या होती है, सॉल्यूशन। सॉल्यूशन अब क्या होता है, कोचिंग वाले जैसे भी आप जहां से पढ़ते हो आपको सॉल्यूशन कराते हैं, बड़े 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 कराते हैं, बड़े बड़े सॉल्यूशन करवाते हैं, बोर्ड भर जाएगा ऐसे सॉल्यूशन। मानते हैं बड़े बड़े होते हैं, तो सभी के अंदर थोड़े बड़े बड़े होते हैं। क्वेश्चन की, क्वेश्चन के अंदर क्या अप्रोच लगानी है, क्या वो तरीका नहीं होता, ये बताओ। सारे बड़े बड़े आने लग गए तो फिर ढाई घंटे पेपर हो जाएगा? नहीं होगा। क्वेश्चन के अंदर अप्रोच किस प्रकार से, सारे क्वेश्चन तो बड़े नहीं आते ना, छोटे क्वेश्चन भी आते होंगे। क्वेश्चन को डील कैसे करना है, इस अगर कोई बड़ा क्वेश्चन है तो उसका छोटा तरीका तो आना चाहिए ना, वो चीज आपको कोई नहीं करा रहा। इस चीज पे थ्योरी एकदम थ्योरी सी करवा के छोड़ देते, जैसे बच्चों को सोल हम बीएससी कॉलेज में करते मानते हैं शॉर्टकट कम है थोड़ा सा इसमें, लेकिन है, अगर निकालने का प्रयास करोगे तो है। टारगेट करना पड़ेगा एग्जाम को, टारगेट करना पड़ेगा। पचास देखो साठ प्रतिशत नंबर अगर बन जाते ना तो कोई रोक ही नहीं सकता आपको सिलेक्शन भी। साठ परसेंट ही तो बनाने आपको, मेरिट इससे ज्यादा जाएगी नहीं दोस्तों। डर पैदा मत करो, डर को दूर रखकर इसके अंदर जाओ और चीजों को समझो दोबारा से, इन चीजों को समझो और अपना सब्जेक्ट है उसको वीक मत करो, क्योंकि आपका सब्जेक्ट ही मैथ है उसी से आप डर रहे हो तो फिर बात गड़बड़ है। अच्छा, दूसरी सबसे बड़ी बात क्यों नहीं हो रहा है, पहली बात मैंने बताई कि 2018 से लेकर 24 तक के प्रश्न पत्र आए उन्हीं के ऊपर फोकस करना। अच्छा, इसके रिलेवेंट इसके रिलेवेंट देखो देखो केवीएस में कैसे आए, डी ट्रिपल एस बी के अंदर कैसे आए हैं वो प्रश्न देखो, ठीक है। और और भी कई इसके सिमिलर एग्जाम्स होते हैं, सिलेबस लगभग सेम है, वहां पर प्रश्न किस प्रकार के पूछे गए हैं वहां से प्रैक्टिस करो। आप क्या पुराना पुराना डाटा है वो लेके बैठे रहते हो, अपडेटेड कंटेंट के साथ चीजों को कवर करना है, ध्यान करना। सर उसके नोट्स, अरे नोट्स से तैयारी नहीं होती भाई साहब, उसके जिस बंदे के नोट्स लेके आया तो उसने क्या प्लानिंग की होगी, उसकी क्या स्ट्रेटजी रही होगी, वो उसके ऊपर डिपेंड है। क्या वो नोट्स आपके लिए हेल्पफुल है? नहीं हो सकते, क्योंकि वो उसने मैनेज किए, उसने अपने हिसाब से डिजाइन किए, आपने तो नहीं किए ना। आप तो रट्टा मारोगे, क्या रट्टा मारने से सिलेक्शन हो जाएगा? नहीं होगा। तो इस बात को समझो, अभी वक्त है, बड़ी वैकेंसी आएगी दस हजार के आसपास। मैथ वालों डरो मत, अरे मेरिट रहती नहीं आपकी, तो मेरिट नहीं रहती तो आपको तो टारगेट करना है एग्जाम को भी। मेरा जीके में मेरे को साठ से साठ एक परसेंट जीके में आ जाए मेरा, और साठ एक पचास से साठ परसेंट मेरा मैथ में आ जाए, मेरा काम बन जाएगा बहुत शानदार तरीके से, बड़े तरीके से मेरा काम बन जाएगा, है ना। तो ऐसे आपको टारगेट करना है एग्जाम को, ठीक है। अब ये नहीं पता इस बार कि सर यहां से ज्यादा आएगा क्या यहां से, तो मैंने क्या कहा, इस चीज को सारे के सारे प्लस करेंगे, सारे करने का प्रयास करेंगे, और टीचर्स भी इसी पे ज्यादा फोकस कर लेते हैं। दसवीं तक तो नॉर्मल है, ट्वेल्थ का कराकर इस पे करवा करके हाँ यहां से, ये चीज कोई नहीं देखता भैया, चेंज हो गया सिस्टम। तीनों चीज एक जैसी करनी पड़ेगी आपको। और थोड़ा सा ध्यान करें सॉल्यूशन पे, शॉर्ट्स पे चलें, थोड़ा सा शॉर्ट सॉल्यूशन पे चलें कि क्वेश्चन जब आ रहा तो उसको कैसे टिक कर सकते हैं, कैसे कैसे क्वेश्चन को टिक कर सकते हैं, ध्यान करना। ये चीजें हैं लेकिन ये सीखनी पड़ेंगी आपको, इस बात को ध्यान में रखना है।
तो मोटा मोटी एक ही बात मैं बताना चाहता हूं कि सेकंड ग्रेड का जो पेपर होगा तो वो तो देखो बढ़िया आएगा ही, भी अध्यापक बनोगे है ना, अच्छी सैलरी मिलेगी तो भैया पेपर तो बढ़िया आएगा ही आएगा। फर्स्ट ग्रेड का और बढ़िया आता है, कॉलेज लेक्चरर का दोगे तो और बढ़िया आएगा। तो क्यों ना पेपर बढ़िया आ रहा तो अपनी तैयारी भी तो बढ़िया कर लें कि उस बच्चे के नोट्स थे, उसका सिलेक्शन होगा तो उस सिलेक्शन के नोट्स मैंने ले लिए, तो भैया उससे सिलेक्शन आपका हो जाएगा, ये किसने गारंटी दी, कहां से हो सकता है? और नोट्स से कैसे समझोगे भैया, नोट्स में ऐसे डिटेल सॉल्यूशन भर भर के दे रखे हैं, कैसे समझोगे, नहीं समझ पाओगे ना। तो इससे अच्छा है कि आप खुद काम करें, खुद के नोट्स बनाएं और चीजों को रूटीन में रखें। डेली बेसिस पे तैयारी करनी है। दो घंटा तीन घंटा पढ़ने से सेकंड ग्रेड में सिलेक्शन नहीं होता भाई साहब। बड़ा एग्जाम है, बड़ी तैयारी करनी पड़ेगी और एक कंसिस्ट एक लंबे समय तक सात से आठ महीने लगते हैं एक एग्जाम को क्रैक कर, बड़ी तैयारी करने के लिए एक एग्जाम के लिए। मैथ है कोई ये हलवा नहीं है जो एक दिन में हो जाएगा, ध्यान करना इस बात को। बड़ा है सब्जेक्ट, कठिन प्रश्न पत्र आता है तो कोई दिक्कत नहीं, अपनी तैयारी को डबल कर लो ना, अपनी तैयारी को मजबूत कर लो। ये बात सीधी सी है, कैसे करनी है उसके प्लानिंग तहत करो। अब मैं बोल दूंगा कि आप इसको करो, हर बच्चे का प्रेजेंस ऑफ माइंड अलग अलग होता है, किसी को कम समझ में आता है, किसी को। अब मुझे क्या पता आपको कौन सा टॉपिक आसान लगता है, कौन सा कठिन लगता है। जहां से पढ़ रहे हो उस टीचर का फोकस आपके ऊपर होना चाहिए, ऑफलाइन है या ऑनलाइन, कि कैसा किस प्रकार से उनसे डाउट क्लियर हो। और दूसरा सबसे बड़ा मेन कारण क्या है सिलेक्शन ना होने का, कि शॉर्ट्स, बड़े सॉल्यूशन तो सारा काम करवा देगा आपको, बड़े सॉल्यूशन सारा काम करवा देगा। क्वेश्चन की अप्रोच नहीं सिखाई जा रही है कि क्वेश्चन में अप्रोच कैसे लगती है, बस उस अप्रोच पे आपको काम करना है। आपका विषय है, आप खुद इसको तैयार कर सकते हैं, बिना कोचिंग के भी बच्चे सेलेक्ट होते हैं, सेल्फ स्टडी करके भी बच्चे सेलेक्ट होते हैं। भैया आप पास होके आए हो नहीं, मेरे को एक बात बताओ, आपने इलेवेंथ कर ली, ट्वेल्थ पास कर ली ना, है तो वही क्वेश्चन, फिर आप ग्रेजुएशन करके आए हो, पढ़ के आए हो, तो पास तो करके आए हो ना, अरे तो वही किताबें दोबारा से पढ़नी है, दोबारा से करना है। रिलेवेंट आसपास क्वेश्चंस की प्रैक्टिस ज्यादा करनी होती है, इसके अंदर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी होती है। दूसरा सबसे बड़ा मेन कारण यही है दोस्तों कि बच्चे के पास शॉर्ट शॉर्ट्स नहीं है। शॉर्ट्स का मतलब हो गया शॉर्ट सॉल्यूशन, ये नहीं है। ये ना होने की वजह से क्या है, वो बड़े बड़े सॉल्यूशन के चक्कर में फंसेगा और ढाई घंटे में डेढ़ सौ क्वेश्चन छोड़ वो पचास भी अटेम्प्ट नहीं कर पाए। तो एग्जाम को टारगेट करना सीखो। आपको डेढ़ सौ में से डेढ़ सौ प्रश्न ठीक नहीं करनी है, आपको तो सिलेक्शन हो जाए उतने प्रश्न सही करने हैं, इस बात का ध्यान करना। टारगेट बनाओ कि अठारह से चौबीस तक जितने भी पेपर हुए, एक हुआ है, दो हुआ है, जितने भी हुए हैं, कहां कहां से अब नए प्रश्न बन के आ रहे हैं और किस टॉपिक से कितने प्रश्न बन के आ रहे हैं, आ रहे हैं तो किस किस, किस प्रकार का प्रश्न बना है, इस चीज को <clears throat> ध्यान करना है।
ये कॉमन सी बातें आपको समझनी पड़ेंगी इस बात को। भेड़ चाल नहीं चलना है। सर कोचिंग कर लेते हैं, कर लो भी, कौन करा रहा है, वो करा रहा है, कर लो भी। अरे कोचिंग से सिलेक्शन होता तो कोचिंग के अंदर तो हजारों विद्यार्थी बैठते हैं, उसमें से दो से तीन का सिलेक्शन हो पाता है जोर मारकर, होता है कि नहीं होता? तो फिर कोचिंग से सिलेक्शन होता है एक शानदार रणनीति के तहत, शानदार पढ़ाई के तहत एग्जाम को टारगेट किया जाता है। अब एग्जाम छोटा हो बड़ा हो ये मायने नहीं रखता। एग्जाम की रणनीति आपकी ठीक नहीं तो आप चपड़ासी का पेपर भी पास नहीं कर पाओगे, ध्यान करना इस बात को, उसके अंदर भी जोर आएगा। तो अपनी थोड़ी सी टेक्निक को ठीक करें, फोबिया मन से निकाल दें कि पेपर कठिन आता है। निश्चित रूप से सेकंड ग्रेड के अंदर आप आराम से सिलेक्शन ले सकते हैं, कोई इशू नहीं है। आपका सब्जेक्ट ना उसको मजबूत कर लो ऐसे, तो भैया मेरा सब्जेक्ट में प्रश्न आएगा तो मैं ठीक करके आऊंगा, तो मुझे कुछ ही करना पड़े, है ना। इतना ही डर लगता है तो फिर मैथ ली क्यों थी, छोड़ देते मैथ उस समय, क्यों ली मैथ? समझ रहे हो इस बात को? डर रहे हो अपने सब्जेक्ट से, डर रहे हो तो डरो मत, जितना डरोगे उतना डर अंदर आपको खा जाएगा। चीजें वही है, सब पड़ा हुआ है, सब कुछ पड़ा हुआ है, चीजें यहीं से आती हैं, बस आपको थोड़ा सा अपना टेक्निक बदलना होगा, ठीक है। बस यही चीज है, छोटी छोटी बातें आपको ध्यान में रखनी और इसमें कोई विशेष बात नहीं है, ये मैंने आपके सामने रखी। थोड़ा काम करना पड़ेगा चीजों के ऊपर और निश्चित रूप से आगामी आने वाले दिनों के अंदर आरपीएससी सेकंड ग्रेड के लिए भी हमारा ये जो प्लेटफॉर्म है, मैं ये नहीं कहता कि आप मेरे से जुड़ो, मैं आपका सिलेक्शन करूं, नहीं भैया, मैं क्या कह रहा हूं, इस बार हम भी इसमें बहुत शानदार, देखो ऑफलाइन तो हमारा चलता ही चलता है बहुत शानदार तरीके से, ऑनलाइन के अंदर भी हम इस बार second grade first grade subject को बहुत ही बेहद शानदार तरीके से प्रेजेंट करेंगे। और जो मैं कह रहा हूं ना, क्वेश्चन की अप्रोच क्या होनी चाहिए, डेढ़ सौ के डेढ़ सौ प्रश्न सही करने हैं, ये अप्रोच नहीं होती, समझ रहे हो? ढाई घंटे में डेढ़ सौ प्रश्न तो अटेम्प्ट नहीं कर पाओगे, समझ रहे हो इस बात को? तो डेढ़ सौ प्रश्न सही करने पर ध्यान मत दो, ध्यान दो कि डेढ़ सौ में से कितने प्रश्न मैं ठीक करूं कि मेरा सिलेक्शन हो जाए, बस ये टेक्निक समझ में आ गई ना आपको। और ये टेक्निक कौन सिखा सकता है? जो ये स्ट्रेटजी और ये प्लानिंग उसके दिमाग में होगी। नहीं है तो बाढ़ो, दिमाग में डालो, अपने दिमाग में डालो, जहां से पढ़ रहे हो वहां से डालो, सीधी सी बात है। और सबसे मेन काम आपको इस पे काम करना होगा, इसके ऊपर कि बड़े डिटेल सॉल्यूशन तो हैं, लेकिन हम इन डिटेल को शॉर्ट में कैसे करें कि हम क्वेश्चन को देख के उड़ा दें कि भाई साहब इसका उत्तर ही होगा, समझ रहे हो इस बात को? और फिर भी डर लग रहा है तो छोड़ दो भैया, डर लग रहा है सेकंड ग्रेड से तो छोड़ दो, फिर मत करो तैयारी, क्योंकि डरोगे तो फिर मारे जाओगे, डरोगे तो मारे जाओगे, फिर रीट की तैयारी कर लो, और फिर रीट में पेपर कठिन आ गया फिर क्या करोगे? भाई पेपर तो उसमें भी कठिन आ सकता है, फिर क्या करोगे, फिर कहाँ भागोगे? तो जगह नहीं है भागने के लिए, ठीक है। बाकी निश्चित रूप से आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो कोई समस्या वाली बात नहीं है, जो चीज बोलते हैं वो करके दिखाते हैं, ठीक है। चलिए, और एक मिनट, एक मिनट, चलिए ठीक है, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, ठीक है। एक तो सारे दिन विद्यार्थियों के जो फोन कॉल है ना, इतने सारे आते हैं कि सर ये है वो है, पढ़ाई पे ध्यान दो, ठीक है, सिर्फ काम की बात पूछा करो। अच्छा, रीट के विद्यार्थी हैं, अगर सेकंड ग्रेड के नहीं करना चाहते, डर रहे हो तो रीट पे आ जाओ, और नहीं तो सेकंड ग्रेड पे आ जाना, सीधी सी बात है। रीट की वैकेंसी आएगी, पात्रता की आने वाली है मुख्य की, तो लाइव कोर्स चल रहा है, और क्वेश्चन आपको पता है कि अप्रोच क्या होती है, ऐसे जबड़े में एक बार शिकार आ गया तो छूटना नहीं चाहिए, वो होती है अप्रोच। वो sknayak classes सिखाता है अप्रोच अपने कोर्स में। मुख्य परीक्षा है ट्रिपल नाइन के अंदर है, और पात्रता परीक्षा ये ध्यान करना, इनके अंदर यही चीज सिखाई जाती है। प्रश्न सारे काम करवा देगा, कोर्स सारा काम करवा देगा, बस हमारा टारगेट रहता है अप्रोच, क्वेश्चन को करना कैसे, कैसे उड़ाना है। मगरमच्छ का जबड़ा सबसे मजबूत होता है, शिकार एक बार मुंह में आ गया ना तो फिर छूटेगा नहीं, वो सामने वाले की जान लेके ही मानेगा। बस यही आपकी अप्रोच होनी चाहिए कि प्रश्न सामने है और आप उसके सामने बैठे हो तो प्रश्न ठीक होके जाना चाहिए, गलत नहीं होना चाहिए। ये अप्रोच हम अपने कोर्स में सिखाते हैं, कोर्स नहीं कराते, कोर्स में प्रश्न कैसे हमें सही करने, ये चीज हम सिखाते हैं। बाकी आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, अपना ऐप sknayak classes का ऑफिशियल ऐप डाउनलोड करना। और इस बार मैं कुछ सेकंड ग्रेड के लिए शानदार चीज़ें तैयार कर रहा हूँ जो आपको बहुत ही फायदा देगी, लेकिन थोड़ा समय लगेगा। कल ही फोन करने लग जाओगे सर दे दो, तो भैया हमारे पास कोई नहीं ऐसा, क्योंकि कॉपी पेस्ट नहीं करना है, काम करना है, मुद्दे की बात करनी है और एकदम सटीक काम करना है, तो समय मांगता है हर चीज़। चलिए मिलते इसी के साथ, जय हिंद, जय भारत।